महागटबंधन में राजत के दबदबा का असर अब दिखने लगा है। दरसल राजत के पुर्व विधायक और सजायाफता राजबलब वियादव को पेरोल मिली है इसके बाद ये चर्चा तेज हो गई कि क्या वाकई महागटबंधन में राजत का जो दबदबा है वो बढ़ा है। गौरतलब हो कि नाबालिक के साथ दुसकर्म के मामले में सजा काट रहे राजबलब वियादव को आज रिहा किया गया है। उन्हें 15 दिनों का जो पेरोल है वो दिया गया है। और इससे पहले कि बात की जाए तो राजबलब वियादव जब जेल से पटना के IGIMS में पहुँचे थे इलाज कराने उस दोरान भी उनका वीडियो वाइरल हुआ था जहां वो अपनी विधायक पतनी के साथ अपने छेटरे के जनता के साथ जनता दरबार लगाते हुए IGIM इस केंपस में नजर आये थे गौरतलब हो कि 2016 में नवालिक बच्ची के साथ दुसकर्म के मामले में जब राजबलब वियादव पर मुकदमा दर्ज हुआ था उस दोरान भी बिहार में महागटबंधन की सरकार थी लेकिन इस पूरे मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया लेकिन जैसे ही ये मामला तुल पकरा था उसके बाद राजबलब वियादव को पुलिस खोज रही थी हाला कि उस दोरान भी राजबलब वियादव को पुलिस पकर नहीं पाई जिसके बाद स्वता राजबलब वियादव ने खुद अपनी गिरफतारी जो है वो दी थी य रहा जा रहा है कि क्या महागटबंधन के अंदर जो राजत का दबदबा है वो कायम है। आज मैंने अपना चौड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे। चौड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का दबबा लाएं। अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है। अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां? अपना घर भी तो नहीं है वहां। इसलिए तो एक और मिठाई का दबबा अलग से लाया हूँ। अपने पुर्णिया में घर ले लिया है। पुर्णिया के e-homes panorama में। पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सबुर्णिया में अब क्यों मुमीठा करवा रहे हैं। क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं। घर वापसी की खुशी। पूर्णिया में e-homes panorama के संग। e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined।